यह गर्मियों वाला हेल्दी और टेस्टी ठंडा ठंडा शरबत बहुत कम सामान में, कम खर्च में, बिना मेहनत के बन के तैयार हो जाता है। पाँच मिनट के अंदर बन जाएगा, चाय से जल्दी बन जाता है। बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे, सभी इसके स्वाद के हो जाएंगे दीवाने। अगर एक बार इसे पी लेंगे तो रोज़ इसे बनाकर पिएंगे, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसे पीने से आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और आप तरोताज़ा भी महसूस करेंगे, गर्मी में बहुत राहत मिलेगी।
नमस्कार, Vaishnavi Easy Cooking में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
गर्मियों वाला ठंडा ठंडा हेल्दी टेस्टी शरबत बनाने के लिए एक कप ले लेंगे चीनी और एक ब्लेंडर जार में मैं डाल ले रही हूँ। सेम कप से आधा कप custard powder ले ले रही हूँ, इसे भी इसी में डाल ले रही हूँ। आप कोई कटोरी या चाय वाला कप ग्लास सेट कर लें मेजरिंग के लिए, उसी से सामान लेंगे तो बढ़िया बनेगा। और मैं आधा कप काजू और बादाम डाल दे रही हूँ, आप इसे भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इससे जल्दी से शरबत गाढ़ा भी हो जाएगा और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होगा। महीन पीस लेंगे और एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसको बिल्कुल महीन पीसना है। चीनी जब पिस जाती है तो फूल जाती है पाउडर की तरह, इसलिए ज़्यादा लग रहा है। इस तरीके से मिक्स तैयार करके रख लेंगे। दूध गर्म करें और उसमें डाल देंगे, शरबत हो जाएगा तैयार। इसके ऊपर बारीक कटा हुआ बादाम भी डाल दे रही हूँ। इस तरह का बॉक्स आता है custard powder का, ये वनीला फ्लेवर का है। किसी भी फ्लेवर में आप ले सकते हैं। जिस दुकान पर आप आटा चावल दाल खरीदते हैं उस पर भी आसानी से मिल जाता है। और एक बर्तन में मैं 500 सौ एम एल दूध ले ले रही हूँ, आधा लीटर दूध से मैं बना रही हूँ। और इसमें से चार पाँच चम्मच दूध एक बर्तन में निकाल ले रही हूँ। पहले का उबला हुआ दूध रूम टेम्परेचर पर है, इसमें मैं डाल दे रही हूँ जो भी पाउडर तैयार करी हूँ पीस के, लगभग ढाई चम्मच डालूँगी। आधा लीटर दूध में दो से ढाई चम्मच डाल सकते हैं, इतना बढ़िया रहेगा शरबत के लिए। और इसे मिला ले रही हूँ बढ़िया से। ठंडे दूध में मिलाएंगे तो इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ेगी, बढ़िया से मिल जाता है। और इसमें मैं डाल दे रही हूँ बारीक कटा हुआ बादाम और पिस्ता डाल दे रही हूँ। वैसे मैं पीसी हूँ लेकिन थोड़ा सा बारीक कटा हुआ डाल देंगे, देखने में भी अच्छा लगता है और पीने में भी। तो इसे हम मिलाकर अलग रख देंगे, दूध को उबाल लेंगे। मैं फुल फैट के दूध ली हूँ, आपके घर में जो भी दूध आता हो वही ले सकते हैं। इसे गाढ़ा नहीं करना है, सिर्फ उबाल आने के बाद दो तीन मिनट तक उबालेंगे बस। इसमें जो मैं अभी मिक्स तैयार करी हूँ डाल दूँगी तो खुद ही गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए उबाल आने के दो तीन मिनट बाद तक पकाएं, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है। साइड से ये मलाई छुटा लेंगे, नहीं तो किनारे किनारे पे चिपक जाएगी और जल भी जाएगी। बढ़िया से इसे चलाते हुए पकाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, नहीं तो तले में दूध पकड़ लेता है।
और इसमें जब हमें मिक्स डालेंगे, जो घोल तैयार करी हूँ, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर ले रही हूँ, तब डालूँगी। नहीं तो जैसे डालेंगे वैसे इसमें लम्स पड़ जाएगा, इसलिए धीमी गैस पे डालें। पहले मिला ले रही हूँ थोड़ा, क्योंकि ये पाउडर नीचे बैठ जाता है, इसलिए मिलाकर एक हाथ से डालते जाएंगे, एक हाथ से चलाते जाएंगे। ये मिक्स जैसे ही गर्म दूध में पड़ता है वैसे तुरंत गाढ़ा होने लगता है, इसलिए गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके मिलाकर डालें और एक हाथ से डालते जाएंगे, एक हाथ से चलाते जाएंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ेगा, बिल्कुल स्मूथ बनेगा। आप देख पा रहे होंगे, इसी तरीके से करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब थोड़ा सा गैस बढ़ा लेंगे ताकि ये गाढ़ा होने शुरू हो जाए और धीमी आंच पर लगभग दो तीन मिनट तक पकाएंगे, तीन मिनट तक अच्छा गाढ़ा हो जाएगा और कलर भी बढ़िया आ जाएगा। ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे। अब देखें एक लेयर बन रहा है चम्मच के ऊपर, क्योंकि इसका शरबत बनाएंगे इसलिए ज़्यादा गाढ़ा नहीं अच्छा लगता है, शरबत थोड़ा सा पतला ही अच्छा लगता है। इस तरीके से धीरे धीरे पक रहा है, आप देख पा रहे होंगे। ये पीने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है, हेल्दी भी होता है और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है बिना झंझट के। गर्मियों में सभी इसे पसंद करते हैं। अब ये तैयार हो चुका है, काफ़ी गाढ़ा हो गया, गैस बंद कर दी हूँ। इसे मैं आधा घंटा ठंडा होने दूँगी, उसके बाद डेढ़ से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि ये बिल्कुल चिल्ड हो जाए। अब ये ठंडा हो चुका है, डेढ़ दो घंटे के बाद मैं निकाल ली हूँ। ठंडा होने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। शरबत ऐसे ही अच्छा लगता है, इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं अच्छा लगता है। अब मैं ग्लास ले ली हूँ, इसमें आइस क्यूब्स डाल दे रही हूँ, अगर आपको पसंद हो तो डाल लें। गर्मी के मौसम हो और आइस क्यूब ना डालें शरबत में तो पीने का मज़ा ही नहीं आता है। लगभग दो दो तीन तीन पीस मैं डाल दे रही हूँ और ग्लास भर ले रही हूँ। इसे एक बार आप बनाकर पिएंगे तो इसके स्वाद के दीवाने हो जाएंगे। हमेशा कोशिश करेंगे कि ऐसे ही एक गिलास बनाकर डेली पिएं। इसको पीने से आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और आप तरोताज़ा भी महसूस करेंगे। ग्लास में फुल कर ले रही हूँ। इसके ऊपर से बारीक कटा हुआ बादाम और पिस्ता भी डाल दे रही हूँ अच्छे लुक के लिए। अंदर तो डाली हूँ, हेल्दी तो है भी ये और टेस्टी भी है। और फ्रूट जैम भी डाल दे रही हूँ अच्छे लुक के लिए। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर करें। हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। मैं फ्रूट जैम भी डाल दे रही हूँ। अब गर्मियों वाला ठंडा ठंडा शरबत हो गया है तैयार। आप एक बार ज़रूर इसे बनाकर पिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बनाना बिल्कुल आसान है, कोई दिक्कत नहीं होती है, पाँच मिनट के अंदर बन के तैयार होता है।